बहुत समय पहले की बात है अचानक लोगों का ध्यान उनके तरफ खिचा चला आता और धीरे धीरे उनके चारो तरफ एक बड़ी फ्यूरी कठा हो जाती वे इतनी एक आगरता तल लीनता वो संपूर्णधा के साथ हसते कि उनकी हसी देखकर सारा गाउं हसने लग जाता जब वो पूरा गाउं हसी के अगर में डूप जाता तो वे दूसरे गाउं चले जाते वे ना तो कुछ बोलते थे ना ही कुछ उकदेश देते और ना ही कुछ इक्छा वे जहां भी जाते अपनी हसी से ऐसा महौल बना देते कि लोग अपने सारे दुख दर्द भूल कर बस हसने लग जाते धीरे धीरे पूरे चाइना में फेमस होते गई थ्री लाफी मॉंग के नाम से चाइना के लोग उने बहुत प्यार करते उनका सम्मान करते इससे पहले और उनके बाद भी कभी किसी ने इस तरह से प्रचार नहीं किया कि जीवन केवल एक हसी होना चाहिए और कुछ नहीं वे बिसेस प्रूप से किसी पर नहीं हसते थे वे बस हसते थे जैसे कि उन्होंने ब्रमहंडी मजाग को समझ लिया हो जैसे कि उन्होंने इस्वर की मजाग को समझ लिया हो और उन्होंने एक सब्द का उप्योग किये बिना पूरे चाइना में इतना आनंद फैलाया जितना आ एक रात जब वे एक गाउं में ठहरे हुए थे उन तीनों में से एक विक्षू की मौत हो गई। पूरा गाउं इस तब रह गया। पूरा गाउं बहुत ज़्यादा उमीद कर रहा था क्योंकि उन्हें लगता था कि जब उनमें से एक की मृत्ति हो गई होगी तो बागी दो जरूर रोएंगे यह देखने लायक होगा क्योंकि किसी ने भी कभी इन लोगों को रोते हुए नहीं देखा था जब सुबह हुई तो पूरा गाउं इकठा हुआ लेकिन दोनों विक्छू तीसरी की लास के पास खड़े जोर जोर से हस रहे थे ऐसी हसी जैसी उन्होंने आज से पहले कभी नासी हो गाउं के कुछ बड़े बजुर्गों ने उन्हें समझाने की कोशिस की कि यह आपका साथी था और इसकी मरत्यों पर आपको हसना नहीं जहिए तब उस दिन पहली बार उन विक्छू ने लोगों से बात की और कहा हम हस रहे हैं क्योंकि यह आदमी जी उपस्तिती का आनंद लिया उसे अंतिम बिदा देने का इससे बहतर तरीका और क्या हो सकता है हम केवल हन सकते हैं लेकिन पूरा गाउं उदास था जब मरत्य विक्छू के सरीर को अंतिम संसकार के लिए चिता पर लिटाया गया तो सारे गाउंवालों को एहसास हुआ कि से इस दो विक्छू केवल मजाप नहीं कर रहे थे वह तीसरा जो मरत्य था वह भी हंस रहा था चीन में यह प्रथा थी कि जब एक इनसान की मरत्य हो जाती थी तो उसके पुराने कपड़े उतार कर उसे नहला दुआ कर उसे नई कपड़े पहना दिये जाते थी लेकिन मरने स से पहले उस बिक्छू ने अपने सातियों से अपने कपड़े ना बदलने के लिए कहा था तीसरे ठेक्छून ने कहा था मुझे इस नान मत करवाना यह क्योंकि मैं कभी असुध हुआ ही मेरे जीवन में इतनी हसी आई कि कोई असुधता जमा ही नहीं हो सकती थी मैंने कोई धूल जमा नहीं की है हसी हमेशा युवा और ताजा होती है इसलिए मुझे नहला कर मेरे कपड़े मत बदलना जब उस तीसरे विक्छू के सरीर पे आग लगाई गई तो गाउवालों को पता चला कि उस बिक्छू ने मरने से पहले अपने कपड़ों में कुछ पुराने चीनी पठाकों को चिपा रखा था जो आग लगने के बाद फटकर आसमान में रंग बिरंगे कल्रों में फैल गए और यह देखकर एक बार पूरा गाउव जोर जोर से हसने लगा तो इस तरह से वह तीसरे मौंक मरने के बाद भी सारे गाउवालों को हसा गया और यह देखकर से दोनों पिक्छू ने कहा चाला का अदमी तुम मर चुके हो लेकिन तुमने हमें एक बार फिर हरा दिया तुम्हारे द्वारा गाउवालों के चहरों पर पैदा की गए यह हसी आखरी हसी थी ऐसे ही और वीडियो देखने के लिए सबस्क्राइब कर लो मिलते हैं नेक्स वीडियो में